बहुत से इलेक्ट्रिशियन को एक बल्ब के साथ टू वे स्विच का कनेक्शन तो आता है, लेकिन अगर उन्हें उसी बल्ब को चार जगह से बंद चालू करने को बोला जाए तो वो फंस जाएँगे। आपके साथ ऐसा ना हो, इसलिए चलिए इस वीडियो में सीखते हैं। तो ये हमारा बल्ब और चार स्विच बोर्ड है, जिसमें सभी में टू वे स्विच लगा है। कनेक्शन के लिए पहले स्विच के ऊपरी टर्मिनल को दूसरे स्विच के ऊपरी टर्मिनल में लूप करेंगे। उसके बाद इन्हीं दोनों स्विच के नीचे के टर्मिनल को भी एक वायर से लूप कर देंगे। अब तीसरे और चौथे स्विच को भी जोड़ने के लिए चौथे स्विच के ऊपरी टर्मिनल को तीसरे स्विच के ऊपरी टर्मिनल में लूप करेंगे। उसके बाद इन्हीं दोनों स्विच के नीचे वाले टर्मिनल को जोड़ देंगे। इतना होने के बाद अब दूसरे और तीसरे स्विच के बीच वाले टर्मिनल को आपस में जोड़ेंगे। सभी स्विच बोर्ड का लूपिंग हो चुका है। अब बल्ब का कनेक्शन करने के लिए बल्ब के एक वायर को फ़र्स्ट स्विच के बीच वाले टर्मिनल में जोड़ देंगे। उसके बाद ये हमारा मेन लाइन का न्यूट्रल व फेस वायर है। तो फेस वायर को चौथे स्विच के बीच वाले टर्मिनल में जोड़ेंगे और न्यूट्रल को बल्ब के साथ डायरेक्ट कनेक्ट कर देंगे। तो दोस्तों, ये था एक बल्ब को चार अलग अलग जगह से बंद चालू करने के लिए टू वे स्विच कनेक्शन। आइए अब इसको चालू करके दिखाते हैं। देख सकते हैं चारों स्विच से बल्ब बराबर बंद चालू हो रहा है। इस तरीके से आप इस बल्ब को चारों स्विच में से किसी से भी स्विच से बंद और चालू कर सकते हैं। अगर आपके पास इससे अच्छा तरीका है तो मुझे कमेंट करें और ऐसे ही इलेक्ट्रिक वीडियो के लिए हमारे चैनल को फॉलो करें। Thank you.